चैनल को सस्क्राइब कर ले और सस्क्राइब करने के बाद बगल में जो घंटे का आइकन है फ्लीज आप असे जरूर दबाएं ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे सबसे पहले नमस्कार दोस्तों मैं हूँ नमरता बदोरिया इंडियन यूटूबर और आप सबी लोगों का मेरे यूटूब चैनल पर स्वागत है तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगी एक ऐसा सरलसा आसान नुस्खा जिससे आपके गर से सारे मच्छा गाइब हो जा जाएंगी यानि की एक नुस्खा और छिपकली और मच्छों की छुटी तो यह देखे दोस्तों आप मच्छों को भगाने के लिए कौायल जलाते होंगे या फिर आप इस तरीके से लिकुड जलाते होंगे लेकिन आपको नहीं पता है यह कितना जहरीला होता है और इसे मटाते हैं मैं बताती हूँ एक आपको आसान सा घरी लिए नुस्खा जिससे आपके घर मच्छल और छिपकली दोनों नहीं रहेंगे दोनों भाग जाएंगे तो यहाँ पे मैंने लिया है एक प्याज दोस्तों मैं आपको यह दिला दूं कि अगर आपको यह वीडियो पसं आप क्या करेंगे यह देखिए मैंने प्याज को सीधा रखा है अब हम प्याज को अपोजिट साइड में यह देखिए इस तरफ से प्याज की दूसरी तरफ को हम इस तरीके से चाकू से गोद देंगे यह देखिए थोड़ा सा इसमें हम निसान बना देंगे इस टाइब से यानि काटे से तो अब इसमें तरीके से आप निसंद बना करके आप क्या करेंगे हम हमें चाहिए ये पुदीन हरे के गोलिया यह देखिए ये पत्ता आपको मार्केट में मैडकार स्थोर में मिल जाएगा आराम से कोई दिककत नहीं है और 10 पर पत्ता आता कोई ज्यादा महँगा भी नहीं है इसम बहुत जादी को लेंगे कि मास हैं आप विडियो पूर देख है कि आप बिल्कुल इसके पना करें अष्चा कोई प्रॉब्म्न बच्चे बूड़े घर में सभी लोग ऺएंगे मुझे लोगों को तो यह कौईल लगा दो थो उनको भूल जाता प्रावल्म हो जाती है जानी की बीपी बढ़ने लगता है इस तरीके से प्रफ्लम हो जाती है बड़े बजल्गों को तो इस तरीके से आप पुदी नरे की टä कितना तेज होता है और प्याज का इसमेल कितना तेज होता है ये देखिए इस तरीके से आप दोनों पुदीन हरे की टैबलेट को ले करके और इसका ओयल यानि कि तेल इसका इस प्याज में डाल दीजिए ये ओयल धीरे से प्याज में दीरे दीरे अंदर चला जाएगा प्या कि पुली कुल में तो तक तक etaan करे सकते हैं तो यह आप मैंने को ढाल करके और आप षी ले ले करके शुई में धागा लगा लें और इस तरीके से नीचे कि तरफ से यह जो तेल वाला पार्ट इसको उपार ही रखना है नीचे से इस तरीके से ले करके और इस सुई की जो धागा है इसके नीचे आप लगा दें गाठ इस तरीके से यह देखिए इस तरीके से आप गाठ लगा दें तो प्याज में प्याज गिरेगा नहीं आपका अब आपको करना क्या है इस तरीके से आप धागा लगा करके प्याज में और आप इसे कहीं भी, जिस कमरे में आप सोते हैं, उस कमरे में इसको लटका दीजिए, इस तरीके से, धागे से बंद दीजिए आप, आप देखेंगे धीरे-धीरे कमरे में इतनी ये खुसवू पैदा कर देगा कि मच्छर और छिपकली आपके कमरे में टिक नहीं सकते हैं, सारे मच्छर और छिपकली घर से बाहर हाँ जब आप इसको टांगेंगे अपने कमरे में तो मात्र 15 मिनट के लिए आप अपने कमरे के दरवाजा खिड़की को कर दें बंद और उसके 15 मिनट बाद आप खिड़की को थोड़ा सा आप खोल दें ताकि मच्छर और छिपकली घर से बाहर हो जा यानि कमरे से बाहर हो जा एक प्याज इस तरीके से आप एक प्याज तांगे तो ये प्याज आपका तीन चार दिन चल जाएगा आराम से तीन चार दिन तक कमरे में स्मेल बनी रहेगी और आप आराम से सोते रहेंगे आपके कमरे में एक भी मच्छर बापस नह नमस्कार